तो जैसा कि दोस्तों अभी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये एक नया पोल्ट्री शेड यहाँ पे भी बन रहा है और ये अरबाज भाई का फार्म उधर है और जस्ट अरबाज भाई के फार्म के जस्ट बगल में ही है। तो अरबाज भाई ये जो फार्म है ये किसका है?
जी। ये हमारे दोस्त का है।
जी जी जी।
घर ही के बगल में रहते हैं, दोस्त भी हैं और पड़ोसी भी हैं।
जी जी जी।
जी।
अच्छा इसके बारे में थोड़ा सा हमें जानना है भाई कि जैसे बीच में जो इधर का पिलर दिया जाता था वो वाला पाइप अभी नहीं लगा है और प्लस इसमें इस प्रकार से ये जो बन रहा है ये कितने हद तक क्या है कैसे है उसके बारे में थोड़ा सा बताएँ।
हाँ। जी। इसमें यही रहता है भैया, जैसे हम आपको बता दें, ये जो पिला लोग पहले ईंटे का जो पिलर बनवाते थे, जैसे एक सेट देख रहे हैं आप, ईंटे का बना हुआ है।
जी जी। हाँ ये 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 वाला हाँ।
हाँ तो ये इसमें कॉस्ट ज़्यादा आता है।
हाँ।
इसमें ये रहता है कि इसमें लोग बल्कि इसमें सरिया भी एक एक ईंटे में पतला मतलब एक इंची, आधी इंची की सरिया भी पड़ा हुआ है।
हाँ हाँ। हम्म।
और ये ईंटे में कॉस्ट ज़्यादा आता है तो इसी की वजह से ये दूसरा जो सेट बन रहा है, ये पाइप का बन रहा है, लोहे का।
हम्म। हम्म।
इसमें लमसम नीचे ढाई फीट, तीन फीट।
हाँ जैसे कि यहाँ पे अभी देखा है हमने।
हाँ ये इसमें, जैसे इसमें ये देख रहे हैं आप, ढाई से तीन फीट नीचे गहरान है, जो ये बिम अच्छी तरीके से बिम डाला जाएगा कि अंदर जो रहे मजबूती बना रहे।
हाँ। हम्म। हम्म। मजबूती रहे।
और बाकी जो ये पाइप वाला बहुत से ऐसे सेट जहाँ पे बनता है, जैसे ये पाइप लगा हुआ है तो इसमें एक पाइप इधर हो गया, फिर अगल बगल जो लोग मतलब पाइप बचाने के चक्कर में वो लोग अपना खुद ही नुकसान करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। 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 जी जी।
उससे क्या रहता है, जैसे एक इधर सिंगल पाइप इधर दौड़ा दिए, इधर पाइप दौड़ा दिए, ठीक है, तो उसमें जब बच्चा उनका शुरू में तो कोई दिक्कत नहीं रहता है, क्योंकि जो बच्चे चिक्स रहते हैं पंद्रह दिन बारह दिन तो पेपर फीडिंग और वो चिक्स ड्रिंकर फीडर उसी में खाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
पर जब ये पंद्रह बीस दिन के जब बर्ड होते हैं तो जब इनको मतलब ड्रिंकर और ऑटोमेटिक ये ऑन करना रहता है तो उसमें सही तरीका जो रहता है फॉर्म में जो बर्तन लगाने का, जैसे एक ड्रिंकर एक फीडर, एक ड्रिंकर एक फीडर, इसमें और सब फॉर्म पे दो ही लाइन में मतलब ड्रिंकर फीडर ड्रिंकर फीडर लगा देते हैं, पर ये सही तरीका नहीं है।
जी। जी जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी।
सही तरीका यही रहता है कि चार लाइन रहे, जो बर्ड मतलब किनारे बैठे हैं वो भी अपना फीडिंग किया करें और जो बीच में बैठे हुए हैं वो भी अपना फीडिंग किया करें, क्योंकि ब्रॉयलर जो बर्ड रहता है वो दो से चार कदम चलने के बाद वो फीड फिर बैठ जाएगा वहीं पे, वो अपना फीडिंग नहीं करता है।
जी जी। जी। अपना फीडिंग किया करें। हाँ बिल्कुल। जी जी जी। हम्म।
और जो मतलब देसी ऐसी ब्रीड है वो उनका लोग क्या तो चल जाता है, यहाँ पे लगा दो चाहे जाना, वो पहुँच के वहाँ पे जाके अपना फीडिंग कर लेते हैं।
हम्म।
पर सही तरीका यही है कि मतलब दो पाइप दे जिससे डोरी सही तरीके से डोरी बन जाए, और मतलब ड्रिंकर फीडर और फीडर ड्रिंकर मतलब अपना लाइन से लगा रहा है, जिससे बर्ड अपना फीडिंग उसमें किया करे।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म। जी। हम्म।
और जो ये बीच में जो स्पेस, इसमें थोड़ा यही गलती हो गया, उसी के लिए सुधार हो रहा है।
जी जी।
जो इसमें स्पेस है, जैसे ये चौबीस फीट का फॉर्म है, चौबीस फीट चौड़ाई है, एक सौ बीस फीट लंबाई है।
जी। हाँ। हम्म। हाँ।
तो ये 24 फीट चौड़ा है पतरा जो मार्केट में आता है जो कि ये पतरा रखा हुआ है ये पतरा है 12 फीट का।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
जब ये 12 फीट इसमें एक पतरा लगेगा और 12 फीट एक लगेगा ठीक है?
हाँ। हम्म।
तो ये 24 फीट जब आएगा तो बीच में स्पेस आ जाता है जिससे मतलब बहुत से फार्मर रहते हैं थोड़ा स्पेस हो गया नॉर्मल एक दो फीट है तो चलिए चल गया एक फीट।
हम्म। हाँ तो बीच में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्पेस आएगा। हम्म।
इसमें यही गलती हो गया कि ये जो 12 फीट का पतरा है जब ये डायरेक्ट फैक्ट्री से आया है क्योंकि ये ज़्यादा मतलब क्वांटिटी में हम लोग मंगाया गया मतलब वो मंगवाए थे तो ये डायरेक्ट फैक्ट्री से आया तो ये बल्कि 12 फीट की जगह पे ये 11 फीट आ गया है।
हम्म। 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 हम्म।
11 फीट है पतरा तो ये पहले ही उसमें एक फीट डेढ़ फीट स्पेस रहता है अब ये अदर और ज़्यादा मतलब ये ढाई से तीन फीट स्पेस हो गया है।
हम्म। हाँ। ढाई से तीन फीट का स्पेस बन रहा है बीच में।
हाँ बीच में तो उसके लिए लोग टीन लगाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो टीन में क्या रहता है ठंडक में तो कोई दिक्कत नहीं रहता है पर गर्मियों में टीन की वजह से जो टेम्परेचर रहता है वो फॉर्म के अंदर आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब अंदर जो बर्ड बैठे रहते हैं वो हाँफना स्टार्ट कर देते हैं।
हम्म।
तो उसमें मोर्टेलिटी और हीट स्ट्रोक कई तरीके की बीमारी मतलब गर्मियों में अपना लूज मोशन कई तरीके की बीमारी उसमें लग जाता है।
हम्म बहुत ज़्यादा। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो इसीलिए जो सेट बना है मतलब जो फार्मर लोग बनवाते हैं जो अपना मतलब चपका के जो पतरा लगाते हैं उनका ज़्यादा बेस्ट रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और साइड में जो पतरा निकाले रहते हैं जिससे ये पानी यानी जो बरसात में पॉलीथीन उनको उठाने के लिए मतलब साइड में चले गए अपना पॉलीथीन उठाने के लिए तो उनको कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और बाकी ये क्या जो बराबर रहता है तो जाली के वजह से अंदर भी पानी बौछार जैसे बारिश में बौछार वौछार की वजह से अंदर भी पानी आ जाता है।
जी जी जी। हम्म।
जी यही सब चीज़ है।
जी जी। तो जैसा कि अभी ये वाला बन ही रहा है मतलब अभी इस पर पतरा लगाया जाएगा और वो दूसरा वाला लगभग कंप्लीट है।
दूसरा वाला रेडी हो गया।
उसके बीच में वो जो गैप वाला आप बता रहे हैं वो वाला तो शायद
जी। नहीं उसमें अभी इसमें सुधार होगा। इसमें एक मतलब ये ये यहाँ से थोड़ा पतरा ये उधर इस इस वो दे के
हम्म। अच्छा ये वाला स्पेस बता रहे हैं।
जी इसमें स्पेस ज़्यादा है तो इसमें बस वही टीन जो आता है टीन लगा के और पतरा लगा के अपना मतलब स्पेस कम किया जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
यही सब चीज़ें हैं जो मतलब छोटी छोटी गलतियाँ फिर जाके आगे नुकसान देती हैं बर्डों में।
हम्म। हम्म। हाँ। अब ये जो इतना स्पेस है इस पे आपको कुछ ना कुछ तो लगाना ही पड़ेगा नहीं तो फिर
हाँ इसमें पतरा लगाने के बाद वो फिर उसके बाद में टीन इनका सपोर्ट रहेगा कि अंदर जो बौछार वौछार है वो अंदर ना आए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और
बाकी जो ये पिलरें हैं जो मैं बता रहा था हाँ इसमें ये ईटी के अंदर एक सरिया भी डलवाए थे ये मजबूती के लिए जिससे मतलब आंधी आंधी ज़्यादा आने पे फॉर्म उनका सेट पे कोई असर ना पड़े।
जी। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। और हाइट भी काफ़ी अच्छा है।
हाँ हाइट भी इसका लमसम बारह से पंद्रह फीट मतलब बारह फीट सॉरी बारह फीट ये ऊंचाई है बीच में साइड का ये दस फीट ऊंचा वो है।
हाँ हम्म। हाइट है।
जी।
काफ़ी हाइट है इसका मतलब।
हाँ ये हाइट।
और इसके अंदर आपने क्या ये मैं देख पा रहा हूँ।
ये जैसे अभी मौसम जो आ रहा है, गर्मी का मौसम आ रहा है तो ये पहले और इसमें पहले ही से जैसे उधर वाली जो मिट्टी है वो दूसरी मिट्टी है, वो का लाल मिट्टी है, चपकाऊ जो मिट्टी लोग बोलते हैं।
हम्म गर्मी वाला। हम्म। हाँ हाँ। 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 जी जी जी।
और ये वो मतलब वो जो रेत वाली मिट्टी नहीं होती है, नदी वाली, ये वही मिट्टी पड़ी हुई है जिसे गर्मियों में बर्ड को ज़्यादा मतलब दिक्कत ना हो, इसलिए अभी से ही इसमें मतलब पहले ही से मिट्टी उट्टी डलवा दी है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। पहले से व्यवस्था जारी है।
जी।
अच्छा अरबाज भाई इसमें मान के चले कि एक साइड की लंबाई और चौड़ाई कितनी है?
इसकी लंबाई एक सेट की है 120 बीस फीट लंबा और ये वाला थोड़ा लंबा ज़्यादा है, चौड़ाई सॉरी चौड़ाई ज़्यादा है।
जी। हम्म हाँ।
ये 24 फीट बोला गया था पर ये 26 कर दिए हैं, इसी की वजह से पतरा छोटा और हो गया है।
हम्म। और छोटा हो गया हाँ।
तो ये 26 फीट चौड़ा और 120 फीट लंबा।
हम्म। हम्म। अच्छा इसमें कम से लगभग में मान के चले कि कितना खर्चा आ गया होगा अभी तक?
इसका तो अभी पूरा टोटल हिसाब नहीं हुआ है।
हम्म।
इसका हिसाब मतलब वही हमारे जो दोस्त हैं वही अपना देख रहे हैं अभी, क्योंकि उन्हीं का मतलब पूरा हिसाब हिसाब जी।
जी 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 उसके बारे में आपको आइडिया हम्म।
बाकी इसमें जो पतरा है टोटल 200 पतरा आया था और लमसम चौदह से पंद्रह हज़ार ईंटें आए थे।
हम्म। जी।
हाँ।
तो चलिए दोस्तों अगला वीडियो जो होगा उसमें आपको सारा डिटेल में बताऊंगा इन्हीं के दोस्त से और वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे कि इन दो फार्मों में 120 बाई 26, 120 बाई 24 के फार्म को बनाने में कितना खर्चा आता है वो सारी चीज़ें बताई जाएंगी। तो आशा करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching, thank you so much.